तीन राज्यों में BJP को भारी बहुमत मिला है, कार्यकर्ताओं में जोश देखने को मिल रहा है। हमारे साथ भिवानी महेंद्रगढ़ से BJP सांसद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आप भी जिस तरीके से इलेक्शन की बात करें, आप भी अलग अलग राज्यों में गए होंगे सर, कितना लगता है कि सर हरियाणा में आने वाले दिनों में इस चुनाव का कितना असर देखने को मिलेगा?
देखो, इस बार चुनाव में जो हर वर्ग ने साथ दिया है भारतीय जनता पार्टी का, और विश्वास बढ़ा है आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का, खासकर यूथ। जब भी हम जाते थे तो यूथ बड़ा प्रभावित होके वो हमारे से भी पहले ही अपने आप हमें भी समझाता था कि मोदी जी की वजह से ये देश का फ़ायदा है। और वो चारों प्रदेशों में आप देख रहे होगे, हरियाणा जिसमें शामिल है, तीन प्रदेश के अभी रिजल्ट आए हैं हमारे अड़ोस पड़ोस के, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान।
जी।
तो हरियाणा में भी उस यूथ बड़ा प्रभावित है। मैं तो मानता हूँ कि जब भी प्रदेश में विधानसभा के चुनाव होंगे, हम पूर्ण बहुमत से फिर सरकार बनाएंगे।
अ, सर, जिस तरीके से चर्चा ये भी है कि इन विधानसभा चुनावों के बाद, क्योंकि आने वाले समय में लोकसभा के चुनाव हैं, उसके बाद हरियाणा में विधानसभा चुनाव हैं, तो हरियाणा में लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ कराए जा सकते हैं। सर, किस तरीके से BJP तैयार नजर आ रही है सर प्रदेश में?
हमारी पन्ना प्रमुख से लेके ऊपर तक हमारी टीम तैयार है।
जी।
वो तो जब भी चुनाव होंगे, मैं फिर कहता हूँ, पहले से कहीं ज़्यादा वोट बैंक भारतीय जनता पार्टी को लोकसभा में और विधानसभा में भी मिलेगा। हम जहाँ दस की दस लोकसभा की सीट जीतेंगे, वहीं पूर्ण बहुमत से फिर विधानसभा में सरकार बनेगी।
अ, इंडिया गठबंधन की सर कल एक बड़ी बैठक देखने को मिल रही थी, पर ममता बनर्जी ने किनारा कर लिया है बैठक से और नीतीश कुमार ने भी किनारा कर लिया, तो किस तरीके से सर देखते हैं विपक्ष के इंडिया गठबंधन को?
नहीं, उनकी विचारधारा एक है ही नहीं, अलग-अलग विचारों के लोग हैं।
जी।
वो तो किसी एक बात पर आके इकट्ठे हो जाते हैं, और वो इकट्ठा होने का मुख्य कारण भी ये है कि हम इकट्ठे होंगे तो बच जाएंगे, हमें कुछ फ़ायदा मिल जाएगा।
जी।
बाहर निकलते ही फिर उनकी बात अलग-अलग हो जाती है। तो ऐसा गठबंधन मुझे लगता नहीं कि लंबा कभी नहीं चलता।
बहुत बहुत धन्यवाद सर Khabrain Abhi Tak से बातचीत करने के लिए। तो ये थे BJP भिवानी महेंद्रगढ़ से सांसद चौधरी dharamveer singh, जिन्होंने तमाम मुद्दों को लेकर Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत की है। राजा पटेल, Delhi, Khabrain Abhi Tak.